नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube channel radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं दीपावली के लिए फिर से एक बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बंगाल की बहुत ही फेमस मिठाई है, इसे malai chop या malai sandwich भी कह सकते हैं आप इसे। खाने में ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाना भी बहुत ही ईजी है। ये मिठाई छेने से बनाई जाती है और आप इसे बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं। इसे आप 10 से 15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और खा सकते हैं। तो इस दीपावली पे इस मिठाई को आप ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक लीटर गाय का दूध लिया है और दूध को मैंने गैस पे रख दिया है उबलने के लिए। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दूध में अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट थोड़ा सा इसका टेम्परेचर लो होने के लिए रख देंगे, दो से तीन मिनट। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे लगभग तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब हम दूध को फाड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं विनेगर से फाड़ रही हूँ दूध को। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कटोरी में विनेगर लिया है, एक से दो ढक्कन के करीब, और इसमें हम ढेर सारा पानी ऐड कर देंगे और इसी पानी को हम थोड़ा थोड़ा करके दूध में ऐड करेंगे और इसे हल्के हाथ से इस तरह से हिलाएंगे। जितने में ये दूध फट जाए उतने में ही हम पानी डालना जो है बंद कर देंगे। आप देख पा रहे होंगे छेना जो है फटना स्टार्ट हो चुका है और बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे दूध फट चुका है, पानी अलग हो गया है। तो अब हम इस छेने को पानी से अलग कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी सी छन्नी ली है। इसके ऊपर एक मैंने एक पतला सा कपड़ा रखा है कॉटन का और इसमें हम सारा छेना डाल देते हैं। छेने को हम एक से दो बार ठंडे पानी से धो लेंगे ताकि जो विनेगर का खट्टापन है इसमें से निकल जाए और छेना जो है वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए। छेना को मैंने यहाँ पे धो लिया है और अब हम चारों तरफ से कपड़ा को पकड़ के छेने का पानी जो है उसे हल्का सा निचोड़ लेंगे। इस तरह से हल्के हाथ से हम इस तरह निचोड़ेंगे। आप चाहे तो इसे आधे घंटे के लिए कहीं पे टांग के भी रख सकते हैं ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और मैं यहाँ पे इसे छन्नी के ऊपर ही रख दूँगी पाँच से दस मिनट के लिए। तो यहाँ पे इस पानी को हटा लेते हैं और इसमें हम इस तरह से इसे फोल्ड करके पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पे गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है और इसमें हम डालेंगे एक कटोरी चीनी और जितना हमने चीनी लिया है उसका आधा हम पानी लेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं और चीनी को हम बिल्कुल लो फ्लेम पे मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में इसे हम चलाते रहेंगे और तब तक हम छेने को मसल के तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है। छेना यहाँ पे हमारा तैयार हो चुका है और बहुत ही यहाँ पे देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सा छेना बनके तैयार हुआ है। मैंने इसे किचन काउंटर पे ही निकाल लिया। इस पे हम इसे बिल्कुल अच्छे से स्मूथ करेंगे, मसलेंगे। तो इसे मैंने तोड़ लिया छेना को इस तरह से और लगभग तीन से चार मिनट हम छेने को अच्छे से इस तरह से हथेली की मदद से मसलेंगे, बिल्कुल इसे स्मूथ कर लेंगे। इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, बस यहाँ पे हम इस मिठाई को सिर्फ छेना से ही बनाएंगे। तो इस तरह से बिल्कुल स्मूथ करते हुए हम चिकना कर लेंगे। इस तरह से देखिए किस तरह से मैं यहाँ पे इसे मसल रही हूँ। बहुत ही अच्छे से हमें इसे मसलना है लगभग तीन से चार मिनट।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे छेने को मैंने लगभग तीन से चार मिनट अच्छे से मसल लिया है और ये बिल्कुल स्मूथ सा डो बन के तैयार हो गया। इसे हम साइड रख देते हैं और यहाँ पे हम देखेंगे कि चीनी बिल्कुल अच्छे से घुल चुका है पानी में, बट ये चाशनी जो है गंदा सा लग रहा है, तो इसे हम क्लीन करेंगे। इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे और इसे हम उबलने देंगे। जैसे ही उबलेगा, जो चीनी का गंदगी था, देखिए आप बिल्कुल साइड में आ गया है। तो इस तरह से हम सारी जो गंदगी है चीनी का साइड में जमा हो गया उसे हम सारा निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने सारे गंदगी को निकाल लिया और आप देख पा रहे होंगे चाशनी जो है बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। तो अब हम इसमें जो चाशनी है काफ़ी देर से उबल रहा था, तो मैंने इसमें हाफ कप पानी और ऐड कर दिया है और गैस का फ्लेम हम बंद कर लेते हैं और छेने में से हम बॉल पहले तैयार कर लेंगे। छेने में से इस तरह से छोटा-छोटा सा हम टुकड़ा पहले तोड़ लेते हैं और जितना आपको मिठाई बनाना है उसी के अकॉर्डिंग आप बना लें। और सबको हम हाथ से इस तरह से प्रेस करके रखेंगे और उसके बाद हम एक बॉल उठाएंगे और हाथ से फिर से प्रेस करेंगे और दोनों हथेलियों के बीच में इसे रख के इस तरह से हल्का सा प्रेस कर लेंगे। और यहाँ पे मैं malai chop को गोल बना रही हूँ, आप चाहे तो इसे स्क्वायर भी बना सकते हैं, लंबा शेप में भी बना सकते हैं। तो जैसा भी आपको पसंद हो उस तरह से आप इस, इसके सारे जो बॉल्स है उसे बना के तैयार कर लें। इस तरह से देखिए मैं बना रही हूँ, इसमें बहुत ज़्यादा क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो सारा हम इसी तरह से बना के तैयार कर लेंगे। तो ये हमने तैयार कर लिए हैं और चाशनी को हम फिर से गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं और चाशनी में हम उबाल आने देंगे। यहाँ पे चाशनी में बहुत ही अच्छे से उबाल आ चुका है और इसमें झाग भी बन गए हैं। तो अब हमने जो पेड़ा बनाए हैं छेने का वो एक एक करके सारा इसमें डाल देते हैं और गैस का फ्लेम हमें हाई ही रखना, हाई फ्लेम पे ही हम इसे पकाएंगे। सारा मैंने डाल दिया है। अब हम इसे कवर कर देंगे और पाँच मिनट हम इसे बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। पाँच मिनट होने के बाद हम कवर हटा लेते हैं और यहाँ पे देखिए हमारा जो छेना का हमने इसमें जो पेड़ा डाला था वो साइज़ में काफ़ी बड़े हो गए हैं। तो बहुत ही हल्के हाथ से हम इसे एक एक करके पलट लेते हैं। इसे पाँच मिनट से पहले बिल्कुल भी टच ना करें, नहीं तो ये टूट जाएंगे, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं ये। तो यहाँ पे मैंने सारा पट-, पलट लिया और चाशनी काफ़ी देर से उबल रहा है, तो हम अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि चाशनी को हमें गाढ़ा नहीं होने देना है, नहीं तो हमारा जो ये मिठाई है इसके अंदर चाशनी नहीं जा पाएगा। तो चाशनी को हमें पतला ही रखना है, इसलिए हर एक से दो मिनट बाद हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से पानी ऐड करना है और पानी को हमें एक जगह पे नहीं डालना है, इस तरह से घुमाते हुए थोड़ा-थोड़ा करके डालना है।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा छेना को पकते हुए लगभग 10 से 12 मिनट हो गए हैं और इसका साइज़ काफ़ी बड़ा हो गया, आप देख पा रहे होंगे, बट ये अभी पका नहीं है। इसे हमें टोटल 15 से 20 मिनट पकाना है। तो यहाँ पे 10 से 12 मिनट हो गए हैं और इसे हमें 5 से 10 मिनट और पकाना है। एक एक करके हम इसे पलट लेते हैं और यहाँ पे मैं लगातार हर एक से दो मिनट के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे ये टोटल लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं और मिठाई जो है आप देख पा रहे होंगे जो हमारा छेना है वो चाशनी के अंदर काफ़ी हद तक डूब गया है। तो हम इसे चेक करेंगे। मैं यहाँ पे एक छेना को उठा के पानी में डाल रही हूँ तो ये बिल्कुल अंदर डूब जा रहा है, यानी ये लगभग पक चुका है, यानी पक ही गया है ये पूरा। अब अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे ऊपर से, ताकि ये चाशनी के अंदर डूबा रहे। आप देख पा रहे हैं गैस का फ्लेम मैंने बंद कर लिया है और इसमें हम इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर देंगे। ज़्यादा पानी हम यहाँ पे अभी ऐड करेंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से चाशनी में डूबा रहे। तो अब हम इसे लगभग पाँच से छः घंटे के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसका आगे की फिलिंग तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, लगभग पाँच घंटे बाद मैंने इसे निकाल लिया है और देख पा रहे होंगे बिल्कुल इसके अंदर चाशनी अच्छे से चला गया है और ये बहुत ज़्यादा स्पंजी लग रहा है। तो अब हम इसे हथेली के बीच में रखेंगे और बहुत ही हल्के हाथ से इस तरह से प्रेस करके इसमें जो एक्स्ट्रा चाशनी है उसे निकाल के निकाल लेते हैं। और इसे मैं यहाँ पे छन्नी के ऊपर रख रही हूँ ताकि इसमें जो भी थोड़ा बहुत और चाशनी होगा वो आराम से आस्ते आस्ते निकल जाएगा। तो सारा हम इस तरह से हल्के हाथ से प्रेस करके इसका चाशनी निकाल लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारे छेने में से रस को निकाल लिया चाशनी को और यहाँ पे हम इसे लगभग आधे घंटे के लिए इसी में छोड़ देते हैं और तब तक हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। मैंने गैस पे एक पैन रखा है और इसमें हम गैस का फ्लेम ऑन कर लेते हैं। इसमें हम डालेंगे खोया। ये मेरा घर का बना हुआ खोया है, मैंने घर पे ही इसे बनाया है। तो मैं यहाँ पे खोया को डाल दे दूँगी जितना हमें स्टफिंग चाहिए होगा। और इसमें हम डालेंगे केसर का पानी। मैंने थोड़े से केसर के धागे को पानी में फूलने के लिए रख दिया था, सोक करने के लिए। उस पानी को हम यहाँ पे ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे खोया को बिल्कुल सॉफ्ट कर लेंगे। आप इसमें चाहे तो कलर भी ऐड कर सकते हैं अगर आप केसर नहीं डालना चाहते तो। यहाँ पे बिल्कुल लो फ्लेम पे मैं इसे पका रही हूँ और यहाँ पे हमारा जो खोया है बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। खोया को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद ये हार्ड हो जाएगा। तो यहाँ पे इस छेने को रखे हुए आधा घंटा हो गया है। अब हम एक शार्प नाइफ लेंगे और इसे हम इस तरह से बीचों बीच कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से।
बहुत ही ईजिली ये कट जाता है और अब हम इसके बीच में स्टफिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर कितना अच्छा स्पंज बना है, आप देख पा रहे होंगे इसमें कितनी अच्छी जाली बनी है, बिल्कुल भी ये कच्चा नहीं है। तो अब हम इसमें जो हमने खोया को ठंडा करके रखा है उसे हम यहाँ पे स्पून की मदद से या फिर हाथ से हम इस तरह से फैला लेंगे। और स्टफिंग आप अपने अकॉर्डिंग इसकी लेयर जो है पतला या मोटा रख सकते हैं और इसे हम ऊपर से इस तरह से कवर कर देंगे। तो ये हमारा malai chop बनके तैयार हो गया। इसे आप सैंडविच भी कह सकते हैं, malai sandwich. तो सारा हम इसी तरह से फिलिंग को भर के सबको हम तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने सारी malai chop बना के तैयार कर लिए हैं और इसे हम थोड़ा सा सिल्वर लीफ से इस तरह से डेकोरेट कर लेंगे। बिल्कुल सेंटर में हम थोड़ा थोड़ा इस तरह से लगाएंगे, जिस तरह से हम दुकान में देखते हैं। और इसे हम टूटी फ्रूटी या फिर चेरी से इस तरह से गार्निश कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा ये बहुत ही टेस्टी malai chop बनके तैयार हो गया है। मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ इसका अंदर का फिलिंग। बहुत ही टेस्टी ये मिठाई बनके तैयार हुआ। ये देखने में जितना सुंदर लग रहा है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, इस दीपावली आप, आप इस मिठाई को ज़रूर ट्राई करें और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ video को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें, video को लाइक करें। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे फ्यूचर अपलोड video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you, bye.